तो भाई आज के इस वीडियो में मैं अनबॉक्स करने जा रहा हूँ इस प्रोडक्ट को। इस बॉक्स के अंदर है क्रूज़र कंपनी के तरफ से एक स्ट्रोबर लाइट, एक नहीं एक जोड़ी स्ट्रोबर लाइट जो लेफ्ट और राइट साइड में मैं लगाने वाला हूँ। तो इससे पहले कि इस प्रोडक्ट का अनबॉक्स करूं, इस कंपनी के वेबसाइट में चलते हैं और भी बहुत सारे जो प्रोडक्ट्स ये बनाती है और सेल करती है उसके बारे में बता देता हूं, और उसी वेबसाइट में मैं बताऊंगा आपको कि इसको जब आप परचेस करो कैसे आप परचेस कर सकते हो और कितने टाइप के स्ट्रोबर्स मिलते हैं और कितने तरह के दूसरे प्रोडक्ट्स क्रूज़र कंपनी बनाती है। इस कंपनी का नाम क्रूज़र है और ये इंडियन कंपनी है। ये कंपनी जयपुर बेस्ड है। तो जल्दी से चलते हैं इनके वेबसाइट पे, बताता हूँ मैं सब कुछ और उसके बाद जल्दी से देखते हैं इसकी unboxing. ऑलराइट गाइस, ये है क्रूज़र का वेबसाइट। ये उनके मैं होम पेज में हूँ और जैसे आप होम पेज में जाओगे तो ये सारी चीज़ें आपको देखने वाली मैं बता देता हूँ। ये इनका होम पेज है। रिफ्लेक्टिव और मल्टी कलर फ्लैग इनके इसमें अवेलेबल है जो कस्टमाइज प्रोडक्ट है। तो कैटेगरीज में बेस्ट है, आप चले जाओ, LED products, lit on, customization offers, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाने वाली है। बेस्ट पार्ट है कि ये ना एक इंडियन कंपनी है और हमारे जयपुर राजस्थान की ही ये कंपनी है, क्योंकि उनके जो पैकेजेस आपको मिलने वाले हैं उसमें वही एड्रेस उनका होता है। ये बैक साइड में ये LED इंडिकेटर का पैच, भाई बहुत ये फ्यूचरिस्टिक और इनोवेटिव प्रोडक्ट्स है। कुछ कुछ ऐसी चीज़ें है सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखने जाओ तो वो परचेस करके रखना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि ये वेंचर लाइट्स है और ये LED हेलमेट लाइट है। हेलमेट के पीछे आप बैक साइड में जब चला रहे हो तो इस ये वाला जो सेक्शन आता है यहाँ पे आप ऐसी लाइट्स आप लगा सकते हो। तो अब चलते हैं अपने वाले प्रोडक्ट पे, जो है ये स्ट्रोब लाइट। तीन यहाँ पे सेक्शंस है। सिंगल साइड बेसिक आपको मिल जाएगा 499 में, सिंगल साइड बेसिक या तो लेफ्ट या तो राइट, ठीक है। और एक मिल जाएगा सिंगल साइड प्रो। प्रो में क्या मिलेगा, पांच मोड्स मिलेंगे, लेकिन एक ही मिलेगा सिंगल साइड प्रो में। मैंने जो परचेस किया है वो है बोथ साइड प्रो, जिसमें पांच मोड मिलेंगे और साथ ही में जो है लेफ्ट और राइट के लिए भी, मतलब ये मेरे को मिलने वाला है, ठीक है, ये मिलने वाला है। और इसमें जो है पांच मोड्स भी मेरे को मिलने वाले हैं। खासियत इसकी क्या है देख लो एक बार। ये है मेटल बॉडी, वाटरप्रूफ, Easy fit in all bikes, plug and play, no wire cut, bright and sharp. Details इसका नीचे भी है, प्रोडक्ट के बारे में जो डिस्क्रिप्शन है नीचे भी आप देख सकते हो। इसकी जो रेंज है वो एक किलोमीटर से, अगर क्लीन और डार्क रहेगा, मतलब ठंडी का वक्त नहीं है, बारिश का वक्त नहीं है, क्लीन मौसम है, डार्क में शाम के बाद अंधेरे में हाईवेज वगैरह में एक किलोमीटर दूर से आपको लोग देख सकते हैं कि एक मोटरसाइकिल आ रही है या जा रही है। तो ये सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से विजिबिलिटी आपकी बढ़ जाएगी, तो सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत तगड़ी वाली चीज़ है। Up to 50 metre in fog, यानी कि थोड़ा सा धुंधला अगर होगा वेदर वगैरह तो 500 मीटर, मैंने 50 मीटर कहा क्या, सॉरी, 500 मीटर से आप इसे देख सकते हो, which is more than enough. मतलब ये भी बहुत अच्छी बात है क्योंकि 500 मीटर से तो लगभग से लगभग पीछे वाले को तो पता चल ही जाएगा कि भाई आपने ब्रेक लगाया है या नहीं लगाया है। मैं तो ये कहूँगा कि जब आप हाईवेज पे हो तो इसे ब्रेकिंग वगैरह पे मत डालना, ये डायरेक्टली इसके साथ एक स्विच मिलता है, उसे ऑन रखना, बेधड़क बिंदास चलाना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैंने इनके सारे Videos देखे हुए हैं, मैंने ऑलरेडी बताया है। एक और चीज़ इनकी जो है नोट करने वाली बात है कि वायर वगैरह काटना नहीं पड़ता है, प्लग एंड प्ले है। और वाटरप्रूफ इसकी जो एलईडी है वो इनके जो एग्जीक्यूटिव है उनसे मेरी बात हुई थी, तो इसके बारे में डिटेल अगले वीडियो में बताऊंगा। इसकी जो एलईडी है वो वाटरप्रूफ है और इसका जो कंट्रोलर है वो वाटर रेजिस्टेंट है, मतलब एक हद तक पानी झेल लेगा, बट पानी से अगर बचा के चलोगे तो ये कोई दिक्कत इसमें नहीं है। लेकिन अगले वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसका जो फिटिंग है, इसका इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं, और आप इसकी जो है unboxing देख लेते हैं।
ये जो है इसका बॉक्स है, स्ट्रोब लाइट यहाँ पे लिखा हुआ है क्रूज़र। बॉक्स खुलते ही जो बेस्ट चीज़ आपको देखने को मिलेगी वो यहाँ पे है जो लिखा है प्राउडली मेड इन इंडिया। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे लिखा है, use this product responsibly and avoid attracting more attention from cops than necessary. इसे आप तभी यूज़ करें जब आपको ज़रूरत है, and I am sure highways पे इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत लो लाइट डार्क कंडीशन में होने वाली है, जहाँ पे विजिबिलिटी की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। और इसको जब ओपन करेंगे तो हमें मिलता है ये छोटा सा एक लिटरेचर, एक कार्ड, एक वारंटी कार्ड भी बोल सकते हो। और साथ ही में जो इसमें बेस्ट पार्ट क्रूज़र ने किया है वो है इसमें इस लाइट की जो फिटिंग है, इसकी जो डायग्राम है वायरिंग की, वो इन्होंने क्लियरली दिया हुआ है। साथ ही में यहाँ पे क्रूज़र की ब्रांडिंग और ये प्रोडक्ट कौन सा है वो लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है मैनुअल गाइड। बैक साइड में एग्जैक्टली इसकी जो इंस्टॉलेशन की जो गाइडेंस है वो दी हुई है। मोड्स कितने हैं वो दिया हुआ है, पांच इनके मोड्स है।
जो मैंने ऑलरेडी आपको वेबसाइट विजिट में बता दिया था। और यहाँ पे जो है how to use pin up connectors वो भी इसमें दिया हुआ है। कॉशन एक लिखा हुआ है, controller is not waterproof. Controller जो है वो वाटरप्रूफ नहीं है, संभाल के आपको यूज़ करना है और उसे ऐसे जगह में रखना है जहाँ पे डायरेक्टली जो है पानी का कोई भी कांटेक्ट नहीं है। वाटर रेजिस्टेंट है लेकिन ये वाटरप्रूफ नहीं है। इसको रखते हैं साइड में। ये देखिए स्विच इसकी मिल जाती है और ये स्विच मार्केट में भी अवेलेबल है। कहने का मतलब ये है कि ऐसा कोई प्रोडक्ट इन्होंने यूज़ नहीं किया है जो मार्केट में अवेलेबल नहीं है। गारंटी वारंटी में शायद ये पार्ट्स कवर हो, I have no idea about it, but हाँ मुझे ये इतना तो पता है कि वाटरप्रूफ वाला जो प्रोडक्ट है ये अगर ख़राब होता है तो ये वारंटी में क्लेम कर सकते हैं। जो क्रूज़र कंपनी क्लियरली बताती है, एलईडी जो लाइट है यही सिर्फ और सिर्फ जो है वाटरप्रूफ है, बाकी जो इसके कंट्रोलर्स वगैरह है वो वाटरप्रूफ नहीं है। तो ऑफ कोर्स इसको सीट के नीचे या जो आपके इलेक्ट्रिकल जंक्शन बॉक्स आता है, जो सेफ जगह है, वाटर का ज़्यादा कोई एक्सपोजर नहीं है, वहाँ पे आप इसे लगा सकते हो। ये लाइट है, ये जो मिलता है इतना जो हमने वेबसाइट वगैरह पे देखा तो ये लाइव कुछ ऐसे दिखता है, ये देखिए। तो बैक साइड से ये कुछ लाइट्स ऐसे दिखने वाले हैं, ठीक है। ये फिटिंग इसकी ऐसे होने वाली है, ठीक है। ये लेफ़्ट साइड और ये राइट साइड है, सामने ही इसकी ब्रांडिंग है। क्वालिटी मुझे अच्छी लग रही है और लॉन्ग टर्म यूज़ में ही पता चलेगा कि इसका मतलब ये कितना ज़्यादा मजबूत है या नहीं है। लेकिन फ़िलहाल के लिए जो आप पैसे दे रहे हो वो ठीक ठाक वसूल हो रहे हैं, इससे तो ये पता चल रहा है। वायर्स काफ़ी लंबे हैं इसके, ये देखिए, ठीक है। और इसका जो भी कलर के साथ इसकी जो डायग्राम है वो पूरा का पूरा इस वाले जो वारंटी कार्ड है, मैनुअल गाइड है, वो इसमें मिल जाने वाला है। छोटा सा क्यूआर कोड भी दिया है यहाँ पे, आप देख सकते हो, जिसमें से आप इसका जो वारंटी एक्टिवेशन है वो भी कर सकते हो। इसको मैं अभी थोड़ी देर में वारंटी एक्टिवेट इसकी करने जा रहा हूँ मैं। ये इसकी unboxing थी। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना कमेंट्स पे। ये लाइट्स आपको कैसे लगे, एंड I am sure आप वेट कर रहे हो इसका जो इंस्टॉलेशन का वीडियो है उसको देखने के लिए। मैं ऑफकोर्स एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें इंस्टॉलेशन बताऊंगा, जो भी इसके डज एंड डोंट्स है वो बताऊंगा। लाइक ज़रूर कर देना और अगर Subscribe नहीं किया है तो Subscribe भी कर देना इस चैनल में ऐसे ही Videos और भी देखने के लिए। तो भाई उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में आपको मज़ा आया होगा देखने के लिए इसकी unboxing. और एक्चुअली ये एक छोटा सा unboxing वीडियो था जिसमें मैंने आपको इस बॉक्स के अंदर क्या मिलता है वो बताया। दूसरी एक और चीज़ मैंने आपको बताई कि इनके वेबसाइट में कौन से प्रोडक्ट्स अवेलेबल है, बेसिकली ये और कौन से प्रोडक्ट्स बनाती है
इंडियन बेस्ड कंपनी है, जयपुर बेस्ड कंपनी है इंडिया में। लेकिन एक और वीडियो आने वाला है जिसमें मैं इसको फिट करने वाला हूँ अपने मोटरसाइकिल में। बताऊंगा कहाँ पे एग्जैक्टली इसको फिट करेंगे, इसको इंस्टॉलेशन कैसे करेंगे वो भी उसमें आपको मिल जाएगा। सो उस वीडियो के लिए ज़रूर रुकिएगा। और ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा और ये वीडियो कैसा लगा वो भी बताना, और एक लाइक ज़रूर कर देना। Subscribe नहीं किया तो ज़रूर Subscribe करना, क्योंकि आप लोग मेरे Videos को देख रहे हो, पसंद कर रहे हो, लेकिन Subscribe नहीं कर रहे हो, जो कि बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है। Subscribe ज़रूर करें। मिलते ही अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।